हेलो गाईज मिर नाम एक शर्म आप देख रहे हैं टेक्समाइट यूट्यूब चैनल सो दोस्तों आज किस वीडियों आपको बेस्ट फोन बताने वाला हूं अंडर 8 के यानि कि 8000 से कम के प्राइज में कुछ बहतरी इन बिल्कुल जवर्दस वैल्यू फोर मनी फोन जिनको अगर आप लोगे तो आप डिसपॉइंट नहीं होगे यानि कि आपको ऐसा नहीं लगए कि आपने पैसो में आग लगा दी तो ऐसे मैं फोन बताने वाला हूं जो बिल्कुल आपके पैसो के बिल्कुल वसूल होंगे और आप काफी अच्छा वने यूज कर पाऊगे लैग चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो को अपने फैंड का शेयर भी कर लो इस वीडियो का लाइक टारगेट रखतें 20 लाइक का तो अगर लेते वीडियो को जल्ली से स्टार्ट तो सबसे पहले फोन पर हम चलते है तो हमारा पहला फोन आता है इन्फिनिक्स का स्मार्ट 3 प्लस तो यह फोन अभी कुछ ताइम पहले ही लॉंच वायर काफी अच्छा फोन आपको देखने को मिल जाता है डिजाइन वाइस तो भाई किलर फोन है और बिल्ट क्वालिटी की बात करते हो प्लास्टिक से बनाऊ है तो इसलिए आवरेज आपको बिल्ट क्वालिटी द कखने को मिलती है फोन की बैटरी काफि अची देखने को मिल जाती है verk तुछ देखने को मिल जाती हैस को इसकी बैटरी थोड़ी इस phone में काफी अच्छी है अब price की बात करते हैं इस phone के आपको 2GB 32GB वाले का price 7000 देखने को मिलता है अब कुछ और highlighting features की बात कर लेते हैं तो phone में आपको 6.2 inches की HD plus की display देखने को मिलती है back side में आपको triple camera देखने को मिलेंगे 13 plus 2 plus low light का camera front camera आपको 8 megapixel का देखने को मिलेगा बैटरी की बात करते हैं फोन में आपको 3500 mAh की अच्छी वाली बैटरी देखने को मिल जाएगी fingerprint scanner वाकिर आपको देखने को मिल जाएगा और processor की बात करते हैं तो इसकंदर आपको Helio का A22 का processor देखने को मिल जाएगा तो यह था काफी साई phone अगर आप चाते हो तो आप इसे भी ले सकते हो बड़ जो है last का एक phone बताऊंगा वह काफी अच्छा है तो आप वीडियो को पूरा जरूर देखना भाई क्योंकि आपको एक last वाला phone काफी अच्छा देखने को मिलेगा और मैं बताऊंगा क्या लेन में जुलाई में एक तो रियल में 100 और एक और भी कोई आएगा phone तो अब रियल में C2 की specification की बात करते हैं आपको 2GB 16GB वाले का price 6000 देखने को मिलता है और 3GB 32GB वाले का price 8000 तो वैसे तो यह वीडियो अंडर 8K के phone की है बट फिर भी मैं आपको यहाँ पर बोलता हूं कि आप 6K वाला phone लेना यानि कि 2GB RAM 16GB वाला तो वीडियो जरूर देख लेना अब बात कर लेते हैं फोन के design की तो design काफी अच्छा देखने को मिलता है बैक साइड आपको diamond cut देखने को मिलता है बैटरी अच्छी है camera average देखने को मिलता है यानि कि ना जादा अच्छा कह सकते ना ज यहां पर आपको 6.1 inch HD plus की display देखने को मिल जाएगी back side में आपको dual camera देखने को मिलेंगे 13 plus 2 megapixel के front camera 5 megapixel का phone में आपको 4000 image की अच्छी वाली battery देखने को मिल जाती है प्रोसेसर की बात करें तो helio P22 का देखने को मिल जाएगा face unlock देखने को मिल जाएगा but fingerprint scanner इस phone में नहीं है और यहां पर आपको dedicated micro SD card के लिए slot मिल जागा यानि कि आप 2 sim और एक memory card साथ में लगा सकते इस phone के अंदर तो चलते अपने list के third phone पर तुमारा third phone आता है Asus Zenfone Max M1 तो हाँ यहां मैंने काए Asus Zenfone Max M1 Max Pro नहीं गा तो यहां पर Asus Zenfone Max M1 आता है तो इस phone की performance आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी camera average देखने को मिलता है price की बात करते हैं 3GB 32GB वाले का price 7000 देखने को मिलता है phone में आपको 5.45 इंचिस की HD Plus की display देखने को मिलेगी 13 Megapixel का back camera front camera 8 Megapixel का phone में आपको 4000 image की battery देखने को मिल जाएगी snapdragon का 430 का processor देखने को मिलेगा अगर आपका budget बिल्कु प्रोसेसर भी अच्छा मिल रही है तो आप ये phone भी ले सकते हैं अगर आपका 7000 का budget है तो चलते हैं हमने list के fourth phone पर तो मेरा fourth phone आता है Nokia 6.1 तो यह जो phone है इसका price उपर नीचे चलता रहता है मतलब 8000 से 9000 के बीच में रहता है क्या पता मैं वीडियो बना रहा है तो आप लो 12GB 32GB वाले का price 8-9000 देखने को मिल जाता है फोन की बैटरी अच्छी देखने को मिलती है Android One पर यह phone है यानि कि आपको security के update और यहां पर Android के update मिलते रहेंगे time to time 2-3 साल तक और यहां पर आपको full HD plus की display देखने को मिलता है camera ठीक सा आपको देखने को मिल जाता है मतलब ज्या आपको Android के साथ काफी सही जलती है क्योंकि Nokia का उपर से आपको बताई है processing अच्छी होती है तो यहां पर तीन जाने image की बैटरी आपको काफी सही देखने को मिलती है प्रोसेसर की बात करें तो 630 का processor आपको देखने को मिल जाता है इस phone के अंदर तो अगर आपको Nokia का phone लेना एक साल होगे मिरेको नहीं अगस्त में लिया था मैंने फोन तो अभी मिरेको एक साल नहीं हूँ है तो यहां पर यह फोन है काफी सही phone आपको देखने को मिलता है वालो एक दम जैन वन तो अब इसकी specification को चलते है जली से आर तो यहां पर आपको देखने को मिलते है 3GB 32GB वा यह कैमरा आपको average देखने को मिलता है पट भाई सबसे बड़ी दिक्कत इसकी display जो है ना भाई बहुत जल्दी टूट रही यार फोन नीचे गिरा और टूट जाएगी यार सच में 2000 की display लगती है इसकी यार पूरी मतलब मेरी दोस्त की दो बाई टूट चुगी मेरी दो ब जो रहे यार सच में नीचे गिरते ही तूट जाएगी तो आप टैंपरड वगे लाए इसकी security होती है शायद एक साल का ऐसे कुछ कि display अगर नीचे गिरेगी तो वो ठीक करा कर देंगे 300-400 ऐसे कुछ प्राइज होता है उसका तो वो ले लेना काफी सही रहेगा एक साल के लिए भाई बिल्कु प्रोटेक्शन है क्योंकि एक बार भी आपका phone गिरते ही ना 2000 रुपे का आपको चूना लगना है क्योंकि आर बिल्कुल मतलब यह समझे तो 2000 रुपे कहीं नी जाते 2000 रुपे की display लग रही है अपकी मेरे दो संद्र 500 की लग आई थी मैंने फिल पी 2000 की लग आई थोड़ी मतलब जान पैचान थी तो 2000 तक मतलब चल रही है जब जान पै प्लस की display देखने को मिलेगी और आपके camera की बात करते है 305 Megapixel का back camera जो कि एक average camera होगा और front camera 8 Megapixel का जो कि एक विकार camera आपको देखने को मिल जाएगा फोन में आपको 5000 MHz की अच्छी वाली बैटरी देखने को मिलती है हां यार बैटरी काफी सही चलती है यह बैटरी से में कुछ नहीं कहा सकता बैटरी काफी सही चलती है बेशक से charger जल्दी खराब हो जाता हो हां यार charger जल्दी खराब हो जाता है मेरे दोस्त का भी हो गया मे जिसके आपको गेमिंग वगरा करनी है बिल्कुल भाई पगजी खेल लो मतलब पगजी भी काफी स्मूथ चलने वाली है कोई ऐसी दिक्कत नहीं आने होनी बट 80% से जब जाता फोन भर जाता है तो गेम होती है लैग यह बात मैंने खुद नोटिस करिए बिल्कुल अपने ए अब बात करते हैं हमारी लिस्ट के अगले फोन की तो यह वाला फोन अभी लॉंच नहीं हो है बट इस फोन के चुब प्राइस चल रहे है वो यह चल रहे कि 8000 के आसपास ही आएगा यह फोन आठ से नो या साड़े साथ मतलब कुछ पता नहीं बट आठ के आसपास ही होगा अठ जार के आसपास इस फोन का प्राइस तो इस फोन का नाम है टैन और जी टू हाँ टैन और और ऑ आज बटानी है तो यह थे आपके कुछ बढ़िया वाले फोन अंडर एट के तो मैंने बता दिये अब अगर मेरी चोई जोटी तो मैं एसे Zenfone Max Pro M1 लेता, इस पर प्रोटेक्शन करवा लेता, इस पर प्रोटेक्शन करवा लेता है, कैमरा मेरे को इतना चाहिए नहीं होता, प्रुफोमेंस अच्छी चाहिए, बैटरी अच्छी ची वो मेरे को मिल जाती इस फोन के अंदर, तो यह वाला फोन मैं जरूर जरूर मैं थोड़ास अपना budget extend कर लेता, मतलब 8 से इसका price नो कुछ चलता रहता है, मतलब 8 से 9 के बीच में चलता रहता है, तो मैं थोड़ास अपना budget extend कर लेता, या फिर केसी offer वगरे का इंतजार कर लेता, और यह वाला phone जरूर ले लेता, तो दोस्तो यह थी वीडियो, अगर व